जय हिंद दोस्तों, मेरा नाम है सागर गुप्ता, desire to learn में आपका स्वागत है। तो आज अपन कवर करने वाले हैं थर्टी फर्स्ट DECEMBER के current affairs, आखिरी दिन 2022 का, और कोशिश करेंगे डॉट्स को कनेक्ट करें। और अगर आप कोई भी एग्जाम के लिए प्रिपरेशन कर रहे हो फॉर CDS, NDA, CAPF, कोई भी, आप डेफिनेटली 100% यहाँ से current affairs सॉल्व करके ही जाओगे। बिना किसी देरी के शुरुआत करते हैं और डॉट्स को कनेक्ट करते हैं। तो फर्स्ट क्वेश्चन ही आपके लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट है कि legendary footballer Pele recently passed away, recently इनका देहांत हो गया है। तो ये कौन सी कंट्री से खेलते थे? ये खेलते थे ब्राज़ील से, ठीक है। तो ब्राज़ील से खेलते थे, इनने 3 बार ब्राज़ील को वर्ल्ड कप जितवाया 1958 में, ठीक है, 62 में और 70 में। पेले को हम लोग ब्लैक पर्ल के नाम से भी जानते हैं, ब्लैक पर्ल के नाम से भी इन्हें जानते हैं। फीफा ने, फीफा, फीफा के द्वारा इनको नाम दिया गया था द ग्रेटेस्ट। द ग्रेटेस्ट का टाइटल पेले को दिया गया था। अगर आपसे क्वेश्चन पूछें कि किसको दिया गया था तो आपका आंसर होगा पेले, ठीक है। अगर हम बात करें रिसेंटली फुटबॉल वर्ल्ड कप की, तो फुटबॉल वर्ल्ड कप किसने जीता? अर्जेंटीना ने। किसको हराया? फ्रांस को, ठीक है। किसने जीता? अर्जेंटीना ने। वो किसको हराया? फ्रांस को। ये चीज़ आपको ध्यान रखना है। अगर मैं बात करूं ब्राज़ील की, ब्राज़ील, ए, वर्ल्ड की फिफ्थ लार्जेस्ट कंट्री है, वर्ल्ड की फिफ्थ लार्जेस्ट कंट्री है ब्राज़ील। और अगर मैं बात करूं आपसे ब्राज़ील की, तो ब्राज़ील देखो साउथ अमेरिका कॉन्टिनेंट है, ये अपन पूरी बात करते हैं इसके बारे में। साउथ अमेरिका कॉन्टिनेंट है, उसमें एक कंट्री है ब्राज़ील। ये क्वेश्चन आपके CDS या UPSC में पूछा गया था। ये ब्राज़ील एक कंट्री है ब्राज़ील, जिसका कैपिटल है ब्राज़ीला, ठीक है। तो ये सारे जो साउथ, अ, अमेरिका की कॉन्टिनेंट्स में जितनी भी कंट्री हैं वो सारे से बॉर्डर शेयर करती है, ठीक है। सिर्फ दो कंट्री से बॉर्डर शेयर नहीं करती है, वो मैं आपको बताता हूँ। वो है एक इक्वाडोर, ठीक है, और एक है चिली, चिले, ठीक है। इक्वाडोर जिसका कैपिटल है क्यूटो, ठीक है, और चिले जिसका कैपिटल है सेंटिगो, ठीक है। ये आपसे एग्जाम में पूछा गया है कैपिटल, ठीक है, AFCAT वगैरह में पूछे जाते हैं। तो ये चीज़ आपको ध्यान रखना है कि कौन सी कंट्री के साथ बॉर्डर शेयर नहीं करती है ब्राज़ील, सिर्फ वो दो कंट्रीज हैं इक्वाडोर और चिले। बाकी जितनी भी साउथ अमेरिका कॉन्टिनेंट्स में कंट्री है उसके साथ ब्राज़ील बॉर्डर शेयर करती है, ठीक है। तो नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। तो सेकंड क्वेश्चन है new British INDIANARMY memorial to be made in which country. कौन सी कंट्री में ये इनॉग्रेट हुआ है? तो ये इनॉग्रेट हुआ है स्कॉटलैंड में। स्कॉटलैंड जिसका कैपिटल है एडनबर्ग, ठीक है, क्या है? एडनबर्ग, ये चीज़ आपको ध्यान रखना है, एडनबर्ग। और अगर मैं बात करूँ कि न्यू ब्रिटिश INDIANARMY किसको कॉमेमोरेट किया गया है, तो ये किया गया है, ऑनर किया गया है मिलियन ऑफ इंडियन ट्रूप्स को, जिनने अपनी जान दे दी थी क्या सेकेंड वर्ल्ड वॉर में, ठीक है, दोनों वर्ल्ड वॉर में अपनी जान दे दी थी, तो उनको कॉमेमोरेट किया गया, उन्हें ऑनर किया गया। काफ़ी अच्छा इनिशिएटिव है। और अगर मैं आपसे बात करूं, देखिए इस टाइप के अगर आप क्वेश्चन करते हो ना, इस टाइप के अगर क्वेश्चन आ गया CDS में, तो मंथली जो आप पढ़ते हो ना, मंथली CURRENT AFFAIRS, डेफिनेटली उसमें ये चीज़ें कवर नहीं होती हैं। इसलिए मैं आप पे फोकस करता हूँ कि आप डेली CURRENT AFFAIRS पढ़ो, चाहे 10 मिनट दो, 20 मिनट दो, कोई फ़र्क नहीं पड़ता है। अगर आपको 100% स्कोर करना है तो डेली CURRENT AFFAIRS को पढ़ना ही पड़ेगा, ठीक है। मैं बस ये बोलूँगा कि आप मंथली में मंथली अगर कुछ भी पढ़ रहे हो, कहीं से भी पढ़ रहे हो, मैगजीन से पढ़ रहे हो, वीडियो से पढ़ रहे हो, तो सिर्फ उसको रिवीजन के लिए यूज़ करो। सिर्फ आप वहाँ से 5 से 6 क्वेश्चन ही सॉल्व कर पाओगे, ठीक है, नहीं कर पाओगे, गारंटी है ये मेरी। जो डेली CURRENT AFFAIRS पढ़ते हैं उनसे पूछिए आप कि उनने हमेशा 100% स्कोर किया है। अगर आपका 100% टारगेट है तो आपको 100% स्कोर करना ही पड़ेगा, ठीक है। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। इसमें और एक मैं चीज़ बताता हूँ आपको, मैं भूल गया था कि इसमें एक कन्फ्यूज़न होती है ग्रेट ब्रिटेन में, ग्रेट ब्रिटेन क्या है और इंग्लैंड क्या है, ठीक है। ये लोगों को बहुत कन्फ्यूज़न होती है आप लोगों को। तो देखो इंग्लैंड में क्या क्या आता है, Scotland, Scotland plus Wales, Wales England में आता है। और ग्रेट ब्रिटेन में क्या आता है, इसमें आता है इंग्लैंड, ठीक है, वेल्स और स्कॉटलैंड, ठीक है, इसमें तीनों चीज़ें आती हैं। तो ये चीज़ें आपको ध्यान रखना। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। तो थर्ड क्वेश्चन है, अमित शाह जी ने रिसेंटली एक ऐप को लॉन्च किया for the border security forces में। इसमें क्या रहेगा, उनकी पर्सनल इंफॉर्मेशन रहेगी और वो एक्सेस कर पाएंगे कि भाई हमारा अकोमोडेशंस जो सी-, आयुष्मान CAPF के थ्रू मिलता है उनको, और जो लीव्स वगैरह जो मोबाइल का, ये सारी चीज़ें कौन सी ऐप पे मिल पाएगी उनको, वो मिल पाएगी प्रहारी ऐप के ऊपर। तो ये काफ़ी इंपॉर्टेंट ऐप है और इस टाइप के क्वेश्चंस आपसे पूछे भी जाते हैं। अगर हम बात करें बीएसएफ के बारे में, तो बीएसएफ ने रिसेंटली अपनी अपना रेजिंग डे बनाया था 1 दिसंबर को, ठीक है, 1 दिसंबर को फिफ्टी एट्थ रेजिंग डे बनाया था। डॉट्स को कनेक्ट करते चलेंगे। और ये कहाँ पे हुआ था, सेकंड टाइम हुआ था दिल्ली के बाहर, आउटसाइड ऑफ कैपिटल। कहाँ पे हुआ था, पंजाब में, ठीक है, पंजाब में इसकी परेड हुई थी, ऑफिशियल परेड। अगर मैं आपसे बात करूं बीएसएफ की first female camel riding squad, first female camel riding squad कहाँ पे हुई है ये कैमल राइडिंग स्क्वाड, ये हुई है राजस्थान में, ठीक है, ये आपको ध्यान रखना है। और अभी रिसेंटली एक चीज़ आई थी न्यूज़, सीमा भवानी, इनने अभी लिम्का व-, व-, वर्ल्ड बुक रिकॉर्ड में अभी इनने दर्ज किया है अपना नाम। तो ये क्या है, ये है बीएसएफ की all women's bike rider, bike rider है ये। ये चीज़ भी आपसे पूछ सकते हैं, Seema Bhavani is recently in news is, तो ये क्या है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं।
तो फोर्थ क्वेश्चन देखते हैं, काफी इंपॉर्टेंट है और इस टाइप का क्वेश्चन आपसे पॉलिटी रिलेटेड पूछा जा सकता है। Which state become the first state to pass Lokayukta bill? Lokayukta bill कौन से स्टेट ने पास किया है? तो वो बना है महाराष्ट्र ने। रिसेंटली यहाँ पे करप्शन चार्जेस एलिज हुए, टीचर एंट्रेंस एग्जाम में करप्शन हुआ, तो उसके अगेंस्ट में ये चीज़ पास हुई है। आप इसे बहुत ज़्यादा डीप में पढ़िएगा। और मैं बात करूँ महाराष्ट्र की, महाराष्ट्र अभी क्यों न्यूज़ में है बहुत ज़्यादा? बेलगाम डिस्प्यूट, ठीक है, बेलगाम डिस्प्यूट किसके बीच में है? ये है कर्नाटका और महाराष्ट्र के बीच में, ठीक है। ये चीज़ आपको ध्यान रखना काफ़ी इंपॉर्टेंट है और एग्जाम में ये क्वेश्चन मिलेगा आपको एग्जाम में। और रिसेंटली इंडिपेंडेंट दिव्यांग मिनिस्ट्री किसने लॉन्च की थी? दिव्यांग इंडिपेंडेंट मिनिस्ट्री महाराष्ट्र सरकार ने, ठीक है। तो अपन और क्या बात कर सकते हैं, चलो अपन नेक्स्ट पेज पे देखते हैं लोकायुक्त और लोकपाल होता क्या है, ठीक है। तो अगर मैं आपसे बात करूं लोकपाल और लोकायुक्त क्या होते हैं, ठीक है। फॉर एग्जाम्पल अगर आपको पहले तो लोकपाल की बात करते हैं क्योंकि आप इस टर्म से फैमिलियर हो गए। लोकपाल क्या होते हैं? अगर आपको कोई भी कंप्लेंट अगेंस्ट करनी है फॉर the minister central उस पर, तो आप किसके पास जाओगे भाई? लोकपाल के पास चले आओगे सेंट्रल लेवल पे, ठीक है। सेंट्रल लेवल पे कौन है? लोकपाल। और सेम लोकायुक्त कौन है? लोकायुक्त ये है स्टेट लेवल पे, ठीक है। स्टेट लेवल पे अगर आपको कंप्लेंट रेस करनी है फॉर स्टेट गवर्नमेंट के कुछ officers हैं उनके ऊपर, तो आप लोकायुक्त के पास चले आओगे। ये करते क्या है? ये है anti corruption authority, this is anti corruption authority, ठीक है। ये चीज़ आपको ध्यान रखना है। अगर मैं आपसे बात करूं थोड़ा सा और डीप में डिस्कस करें अपन, तो एआरसी के बारे में अपन डिस्कस करते हैं। चलो फर्स्ट टाइम लोका लोकपाल और लोकायुक्त की बात करी थी एआरसी कमीशन ने। एआरसी कमीशन ने बात करी थी, इसको हेड किया था मोरारजी देसाई जी ने। मोरारजी देसाई जी ने हेड किया था। कौन से ईयर में ये किया था? 1966 में, ठीक है, 1966 में किया था। और इसमें क्या बोला था भाई, आपको सेट, सेट करना है institute for Lokpal and Lokayukta के लिए, ठीक है। तो ये चीज़ आपको ध्यान रखना है, काफ़ी इंपॉर्टेंट है, आपके एग्जाम में पूछी गई ये चीज़ें, है ना। तो लोकायुक्त के बारे में थोड़ा डीप में पढ़ते हैं। लोकपाल और लोकायुक्त का ये जो एक्ट आया था वो कब आया था? 2013 में, ठीक है। अगर अपन बात करें फर्स्ट स्टेट जिसने एआरसी को पास किया था, ठीक है, एआरसी को पास किया था एडमिनिस्ट्रेटिव रिफॉर्म्स कमीशन को, तो वो बना था उड़ीसा। कौन से ईयर में? 1970 में। और अगर मैं बात करूं फर्स्ट स्टेट जहां पे लोकपाल बनी थी तो वो बना था महाराष्ट्र, ठीक है। ये चीज़ आपको ध्यान रखना काफ़ी इंपॉर्टेंट है, है ना। अगर अपन बात करें, देखो लोकायुक्त का जो स्ट्रक्चर होता है ना, हर स्टेट में अलग अलग होता है, ठीक है। लोकपाल का तो सेंट्रल लेवल पे होगा तो वो सेम ही होगा सब चीज़ें, है ना। लेकिन लोकायुक्त का क्या होता है, अलग अलग लेवल पे होता है स्टेट्स में। 2013 एक्ट में क्या बोला भाई, स्टेट्स फ्री है, तो कोई भी आप अगर आपको लोकायुक्त अपॉइंट करना है तो स्टेट फ्री है। और इस लोकायुक्त को अपॉइंट कौन करता है, वो करता है गवर्नर।
काफ़ी इंपॉर्टेंट है, ये आपके एग्जाम में पूछा जाता है। वहाँ पे ऑप्शन दे दिया है प्रेसिडेंट, तो आप प्रेसिडेंट मत लगा देना। प्रेसिडेंट किसको अपॉइंट करता है, वो करता है लोकपाल को, है ना। काफ़ी इंपॉर्टेंट चीज़ें मैं आपसे डिस्कस कर रहा हूँ यहाँ पे। तो while appointing the governor in most of the state consist, तो उसमें कौन कौन रहता है, chief justice of state high court, ये सब चीज़ें आप नोट्स में पढ़ सकते हो। और टेन्योर क्या होता है, देखो टेन्योर होता है पाँच साल, फाइव ईयर या सिक्सटी फाइव ईयर्स की एज का, वो सेम टेन्योर रहता है जो मेन उनका रहता है। तो ये अगर आपको नोट्स चाहिए, ठीक है, ओनली वन नाइन्टी नाइन रुपीज़ इसकी कॉस्ट है। सारे पॉलिटी के हैंड रिटन नोट्स इसी क्वालिटी में बने हुए हैं। आप यहाँ से अगर twenty out of twenty score करना चाहते हो पॉलिटी में, तो ये आपके लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट नोट्स होने वाले। आप यहाँ पे मैसेज कर दीजिए desire to learn टेलीग्राम पे, आपको ये नोट्स मिल जाएंगे, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। तो फिफ्थ क्वेश्चन देखते हैं कि कौन सा स्टेट रिसेंटली लॉन्च किया है नीलगिरी तहार प्रोजेक्ट, ठीक है, जिसमें कंजर्व किया जाएगा स्टेट एनिमल को, ठीक है। तो ये किया है तमिलनाडु ने, ठीक है, तमिलनाडु ने किया है। अगर मैं आपसे बात करूं रिसेंटली तमिलनाडु क्यों न्यूज़ में था, रिसेंटली तमिलनाडु ने लॉन्च किया था अपना क्लाइमेट चेंज मिशन, ठीक है, फर्स्ट स्टेट बना था जिसने क्लाइमेट चेंज मिशन लॉन्च किया था अपना, ठीक है, आपको ये ध्यान रखना है। और क्या याद रखना है, friends of library, friends of library किसने लॉन्च किया था, तमिलनाडु ने। और क्या याद रखना है, अरित्तपति विलेज, काफी इंपॉर्टेंट है ये अरित्तपति विलेज, अरित्तपति विलेज ये फर्स्ट बायोडाइवर्सिटी हेरिटेज साइट बनी थी तमिलनाडु की, ठीक है, तमिलनाडु की, ठीक है, ये ध्यान रखना है आपको। यहाँ पे पता है फर्स्ट डेथ ऑडिट फ्रेमवर्क हुआ था एलिफेंट का, फर्स्ट डेथ जो ऑडिट होती है ना कि कितने एलिफेंट्स मरे, तो वो कहाँ पे हुआ था, वो हुआ था तमिलनाडु में, ठीक है, ये चीज़ आपको ध्यान रखना है। और नीलगिरी तहार जिसका अगर आपसे स्टेटस पूछ लें तो उसका आईयूसीएन स्टेटस है इंडेंजर्ड, ठीक है, आपको ये चीज़ ध्यान रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। तो सिक्स्थ क्वेश्चन देखते हैं, Nicosia is the capital of which country. देखो जो कंट्री न्यूज़ में होती है ना उसका कैपिटल आपसे पूछा जाता है एग्जाम में, तो ये है सिप्रस, ठीक है। रिसेंटली सिप्रस काफ़ी न्यूज़ में है, रिसेंटली एस जयशंकर जी अभी विजिट पे हैं, है ना, वहाँ पे उन्होंने थ्री एग्रीमेंट्स को साइन किया, तो भारत और सिप्रस ने अभी तीन एग्रीमेंट्स को साइन किया, तो ये चीज़ भी आपको ध्यान रखना है। और ये है ना एक जियोपॉलिटिक इशू भी है काफ़ी बड़ा, अगर अपन देखें, ये देखो ये है टर्की जो काफ़ी स्टेटमेंट देता है कश्मीर के बारे में, हमेशा सपोर्ट करता है पाकिस्तान को, तो ये हमेशा मतलब, अ, उल्टे सीधे, अ, वो देता है स्टेटमेंट कश्मीर पे, अपने कश्मीर पे। और अगर मैं बात करूँ इसके पास में है सिप्रस और यहाँ पे है ग्रीस, ठीक है। ग्रीस अभी रिसेंटली न्यूज़ में इसलिए था क्योंकि यहाँ पे हुई थी मेडूसा ट्वेल्व एक्सरसाइज, मेडूसा ट्वेल्व एक्सरसाइज जिसमें भारत ने भी पार्टिसिपेट किया था, ठीक है। ये चीज़ आपको ध्यान रखना है। ग्रीस, और ग्रीस क्यों है भाई, फर्स्ट ओलंपिक यहाँ पे ही होस्ट हुए थे, ये चीज़ भी आपको ध्यान रखना है। सिप्रस, सिप्रस की अगर मैं बात करूँ आपसे तो सिप्रस और टर्की की जो मतलब रिलेशन है वो ठीक नहीं है, ठीक है। तो जब एस जयशंकर की यहाँ पे विजिट हुई, एस जयशंकर जी की यहाँ पे विजिट हुई, तो काफ़ी मतलब इनके रिलेशन पे प्रभाव पड़ा कि भाई टर्की ने बोला कि अब भी रिसेंटली क्यों आ गए, फालतू के स्टेटमेंट देने की आदत है टर्की की, है ना। तो ये चीज़ आप पढ़ सकते हो। और फॉर द जियो पॉलिटिक्स आप प्रशांत धवन सर जी को भी मतलब फॉलो कर सकते हो, वर्ल्ड अफेयर चैनल को, उनसे अच्छा जियो पॉलिटिक्स आपको कोई नहीं पढ़ा सकता, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। तो सेवन्थ क्वेश्चन है, कौन सी स्टेट गवर्नमेंट प्लानिंग कर रही है कि भाई हम रीनेम कर देंगे अहमदनगर का नाम चेंज करके अहिल्या देवी नगर। तो ये स्टेप लिया है महाराष्ट्र सरकार ने, ठीक है। महाराष्ट्र स्टेट गवर्नमेंट प्लान कर रही है कि हम भाई चेंज कर देंगे नाम। ये थी भाई एटीन सेंचुरी की मालवा क्वीन, इन्हें मालवा क्वीन के नाम से भी जाना जाता है। Ahilya Devi was one of the women ruler of medieval India, है ना। कौन सी डायनेस्टी से बिलोंग करती थी? Holkar dynasty of Maratha empire, ठीक है। She was married to the Khanderao Holkar in 1733, है ना। और इनका फिर वो एट आठ साल की उम्र में इनकी शादी हो गई थी, फिर उनके husband at the battle of Kumavar में इनकी डेथ हो गई थी, है ना। तो ये चीज़ आपको ध्यान रखना है। बट एक क्वेश्चन आता है इससे रिलेटेड, इनको एक नाम दिया था द फिलोसोफर, ठीक है, द फिलोसोफर क्वीन, ठीक है, द फिलोसोफर क्वीन, ये नाम पता है किसने दिया था? ये दिया था जॉन कीज ने, ठीक है, जॉन कीज ने। ये एक हिस्टोरिकन है, ये चीज़ आपको ध्यान रखना है। और ये क्वेश्चन आपके एग्जाम में पूछा गया है, इसलिए मैंने आपको ये बता दिया। जो आप सोचते हो ना ये क्वेश्चन कहाँ से आ गया, तो ये इस टाइप के क्वेश्चन इधर से पूछे जाते हैं, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। तो एट्थ क्वेश्चन है, who has been appointed as the prime minister of Israel? Again Benjamin Netanyahu, जो कि प्राइम मिनिस्टर बन चुके हैं इसराइल के, और ये सिक्स्थ टाइम बने, ठीक है, सिक्स्थ टाइम, काफ़ी इंपॉर्टेंट चीज़ है, है ना, ये आपको ध्यान रखना है। और क्या याद रख सकते हो आप, इसराइल, इसराइल जिसका कैपिटल है जेरूसलम, ठीक है, कोई कोई सी कंट्री उसे मानती है तल अवीव, है ना, तल अवीव भी मानती है कैपिटल। और मैं बात करूँ अगर करेंसी, करेंसी पूछ लेते हैं आपसे, तो यहाँ की करेंसी है न्यू शेकल, न्यू शेकल यहाँ की करेंसी है, और यहाँ की ऑफिशियल लैंग्वेज है हिब्रू, हिब्रू। और अगर मैं बात करूँ आपसे कि इंडिया और इसराइल के बीच में अभी रिसेंटली जॉइंट सिक्योरिटी डील हुई थी दिल्ली में, ठीक है, इंडिया और इसराइल के बीच में, ठीक है, तो आपको ये चीज़ ध्यान रखना है। तो कौन बने? बेंजामिन नेतन्याहू बन चुके हैं prime minister of Israel. Next question देखते हैं। तो नाइन्थ क्वेश्चन काफी इंपॉर्टेंट है। INDIANARMY ने रिसेंटली इनॉग्रेट किया है first ever two storey three D printing dwelling unit, कौन से कैंट में किया है? तो ये किया है अहमदाबाद कैंट में, ठीक है, अहमदाबाद कैंट में किया है। तो INDIANARMY ने रिसेंटली इनॉग्रेट किया first three D printed house, ठीक है, जिसमें वन वन ग्राउंड कॉन्फ़िगरेशन रहेगा और सोल्जर्स के लिए, ये चीज़ आपको ध्यान रखना है। किसने कंस्ट्रक्ट किया है? मिलिट्री इंजीनियरिंग सर्विसेज ने, ये तो इंपॉर्टेंट नहीं है, बस ये याद रखना कहाँ पे किया है, अहमदाबाद कैंट में। अहमदाबाद से क्या याद आता है आपको? अर्बन ट्वेंटी, अर्बन ट्वेंटी जो कि जी ट्वेंटी का पार्ट है, उसकी जो मीटिंग होगी वो कहाँ पे होगी? अहमदाबाद में। और आपको महू कैंट से क्या याद आता है? महू से याद आता है इंडिया का फर्स्ट इन्फेंट्री म्यूजियम, ठीक है, ये कहाँ पे आएगा? महू में, ठीक है, आ चुका है ये महू में। और ये वर्ल्ड का सेकंड लार्जेस्ट म्यूजियम है, वर्ल्ड का सेकंड लार्जेस्ट इन्फेंट्री म्यूजियम, ये चीज़ भी आपको ध्यान रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। तो टेंथ क्वेश्चन है, इंडियन नेशनल कांग्रेस ने मार्क किए उसकी वन थर्टी एट फाउंडेशन डे, ठीक है, तो ये कब की थी? ये की थी 28 दिसंबर को। अगर अपन बात करें कि कब स्थापना हुई थी, तो ये स्थापना हुई थी 1855 में, ठीक है, फाउंडेड हुआ था कब? 1855 में कांग्रेस का, जहाँ पे 72 सोशल रिफॉर्मर्स थे, जर्नलिस्ट थे, लॉयर्स थे। और इसका फर्स्ट सेशन कहाँ पे हुआ था? ये हुआ था गोकुलदास तेजपाल संस्कृत कॉलेज बॉम्बे में, ठीक है। ये आपसे क्वेश्चन पूछा जाता है कि फर्स्ट सेशन कहाँ पे हुआ था? बॉम्बे में हुआ था। और कब फाउंडेड हुई थी? 1855 में। अगर अपन बात करें इसकी प्रेसिडेंट कौन थे उस टाइम? प्रेसिडेंट थे ए ओ ह्यूम, ठीक है, फाउंडेड बाय ए ओ ह्यूम, है ना, फाउंडर ऑफ दिस ऑर्गेनाइजेशन. तो आपको और कुछ तो ध्यान नहीं रखना है। और 1886 के अधिवेशन के वो कौन थे प्रेसिडेंट? ये थे दादा भाई नारूजी, दादा भाई नारूजी, ठीक है, ये चीज़ भी आपको ध्यान रखना है, पूछते हैं एग्जाम में। तो अगर आपको हिस्ट्री के नोट्स भी चाहिए तो आप यहाँ पे कांटेक्ट कर सकते हो। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। तो इलेवंथ क्वेश्चन है, the G twenty digital innovation alliance campaign will be organised in which city? कौन सी सिटी में ये कैंपेन और इनोवेशन अलायंस होस्ट किया जाएगा? तो ये किया जाएगा बेंगलुरु में, ठीक है। ये देखते हैं, under the G twenty presidency union minister Ashwini Vaishnaw ji ने लॉन्च किया ये, है ना, G twenty digital innovation alliance. तो ये चीज़ आपको ध्यान रखना है। ये कहाँ पे की जाएगी मीटिंग? ये की जाएगी बेंगलुरु में। अभी रिसेंटली आपको पता होगा आई I S C Bangalore, ठीक है, आई I S C Bangalore, इसको सेक्रेटरीट बना दिया गया था एस ट्वेंटी का, साइंस ट्वेंटी का सेक्रेटरीट बनाया था आई I S C Bangalore को, ठीक है। तो इसमें और कुछ नहीं ध्यान रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। तो ट्वेल्थ क्वेश्चन देखते हैं, which state commemorated the one sixty death anniversary of U Kiang Nangbah, ठीक है, ऑन दिसंबर थर्टी। सॉरी अगर प्रोनाउंसिएशन में कोई दिक्कत होता है तो I am very sorry for that. तो ये किया था मेघालय में, ठीक है, मेघालय में की गई है एनिवर्सरी अनाउंस की गई है ना। तो मेघालय से आपको क्या याद आता है? मेघालय से याद आता है आपको इंडिया और रिसेंटली कजाकिस्तान की एक्सरसाइज हुई थी कजिन, कजिन, ये कहाँ पे हुई थी? ये हुई थी मेघालय में, ठीक है। और क्या याद आता है आपको? मोमुल केव, ये क्वेश्चन आपके एग्जाम में पूछा जाएगा, मोमुल केव, ठीक है। ये कहाँ, ये क्या है? इंडिया की फर्स्ट जियो हेरिटेज साइट है ये, इंडिया की फर्स्ट जियो हेरिटेज साइट है ये। तो ये कहाँ पे? ये है मेघालय में, ठीक है, ये है अपने मेघालय में, तो ये आपको ध्यान रखना है। यू क्यांग नागबा जो कि इंडियन फ्रीडम फाइटर थे फ्रॉम मेघालय, तो इनके नाम पे ये बनाई जाती है एनिवर्सरी, इनकी डेथ एनिवर्सरी 160 डेथ एनिवर्सरी कहाँ पे कॉमेमोरेट की गई? ये की गई मेघालय में, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। तो थर्टीन क्वेश्चन देखते हैं, who has been appointed as the acting central vigilance commissioner CVC, जिसको हम एंटी करप्शन वॉचडॉग भी बोलते हैं, एंटी करप्शन वॉचडॉग के नाम से भी जानते हैं, तो ये किया गया है प्रवीण कुमार श्रीवास्तव जी को, ठीक है। एक्टिंग में एक्टिंग कमिश्नर जो इनको किया है चीफ, है ना। तो पहले कौन थे? पहले थे सुरेश एन पटेल जी, ठीक है, जो कि इनको, इनका रिसेंटली अभी टेन्योर खत्म हो चुका है, तो अब कौन करेंगे head? Praveen Kumar Srivastava ji. Central vigilance commission जिसकी स्थापना हुई थी 1964 में, है ना, ये क्या करता है? ये जो करप्शन है उसको एड्रेस करता है। और यहाँ पे भाई इन-, इन्हें अपॉइंट कौन करता है? इन्हें अपॉइंट करता है प्रेसिडेंट, प्रेसिडेंट अपॉइंट करते हैं इनको। और यहाँ पे कितने मेंबर्स होते हैं? यहाँ पे होते हैं दो मेंबर्स होते हैं और प्लस वन चेयरमैन होता है। ये चीज़ भी आपको ध्यान रखना है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। तो 14 क्वेश्चन है, which missile extended range air launch has been tested by Indian air force. तो अपन ये बात कर लेते हैं, इंडियन एयरफोर्स ने सक्सेसफुली लॉन्च किया, ठीक है, ब्रह्मोस एयर लॉन्च मिसाइल की, जहाँ पे उसको किसके थ्रू ये लॉन्च किया गया था? Sukhoi thirty M K I fighter jet के थ्रू, ठीक है। तो ये चीज़ आपको ध्यान रखना है। 29 दिसंबर को ये लॉन्च किया गया है ना। अगर मैं आपसे बात करूँ तो किसके द्वारा किया, ये ब्रह्मोस में किया गया था, है ना। ब्रह्मोस, ब्रह्मोस दो कंट्री के बीच का है ये एग्रीमेंट, इंडिया प्लस रशिया, ठीक है। इंडिया से ये दो रिवर के नाम पे ये नाम रखा गया है, एक है ब्रह्मपुत्रा, ठीक है, इंडिया ओरिजिन, और एक है मोस्कोवा, मोस्कोवा ये रशिया की रिवर है, है ना, तो इसके नाम पे रखा गया है ब्रह्मोस, अगर आपसे एग्जाम में पूछ ले तो, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। तो which cricketer named as the India's full time vice captain in both T twenty and ODI. Recently अभी, अ, हार्दिक पांड्या को ये बनाया गया है वाइस, अ, कैप्टन, इंडिया का फुल टाइम वाइस कैप्टन बना दिया गया है, तो ये चीज़ भी आपको ध्यान रखना है, ठीक है। क्विज ऑफ द डे आपके लिए नेक्स्ट स्लाइड पे मिलेगा। तो क्विज ऑफ द डे आपके लिए, which among the following will serve as the secretariat for science S twenty one of the G twenty multiple groupings. मैंने अभी आपको ही बता दिया है ये चीज़, तो आपको मुझे बताना है कमेंट सेक्शन में। I I T Guwahati, I I T Madras, I I T Delhi, I I S C Bengaluru, कहाँ पे होगा ये सेक्रेटरिएट, ठीक है, आपको मुझे कमेंट सेक्शन में बताना है।
और recently Vinay from Mexico, Mexico में भी अपना वीडियो देखा जा रहा है, तो काफ़ी खुशी मिलती है। देखिए क्या इंडिया में चल रहा है, उनको सब पता चल रहा है विनय फ्रॉम मैक्सिको को, है ना। तो नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। क्विज ऑफ द डे का सेकंड क्वेश्चन है, which of the following state has organise Bekal international beach festival. कौन सा स्टेट ये ऑर्गेनाइज कर रहा है? महाराष्ट्र, तमिलनाडु, गुजरात, केरला। तो आपको मुझे कमेंट सेक्शन में बताना है। और दीपक शर्मा को ये बेस्ट डिस्कवरी लगी इस साल की, और मैं भी आशा करूंगा कि नेक्स्ट ईयर 2023 में अपन बेस्ट कर पाएँ और आप 100% करंट अफेयर सॉल्व करने में सक्षम रहो। तो आशा करता हूँ आपको ये वीडियो काफ़ी पसंद आया होगा, ये सीरीज़ काफ़ी पसंद आई होगी। दिसंबर मंथ को अपन ने काफ़ी अच्छे से काउंटर किया और डेफिनेटली आप यहाँ से 100% क्वेश्चन सॉल्व करने में सक्षम रहोगे। ठीक है, दिसंबर का कोई भी क्वेश्चन आ जाएगा आप उसे सॉल्व कर पाओगे, ये मेरी गारंटी है। तो this video is presented by me, my name is Sagar Gupta. मिलते हैं 2023 में, जब तक के लिए अपना ध्यान रखिए। जय हिंद, जय भारत।